वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें jansatta.com, bell icon दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
बॉलीवुड के ही-मैन यानी धर्मेंद्र अक्सर अपनी सादगी को लेकर चर्चा में रहते हैं। उनके फैंस आज भी एक झलक पाने के लिए उनका इंतजार करते हैं, लेकिन पिछले कई सालों से फिल्म में वो दिखाई नहीं दिए। इसके बावजूद वो चर्चा में बने रहते हैं। तो आइए हम आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं धर्मेंद्र से जुड़े एक किस्से के बारे में। धर्मेंद्र ऐसे कलाकार हैं जो हर सवाल का जवाब खुलकर देते हैं। धर्मेंद्र खुद इस बात को कई बार स्वीकार चुके हैं कि उन्हें शराब पीने की लत थी, जिसकी वजह से उनका करियर बहुत आगे नहीं जा सका। धर्मेंद्र ने एक इंटरव्यू में कहा था, मैं बहुत पियक्कड़ बंदा रहा हूं। मैं शराब पीता था और किसी से नहीं छिपाता था। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मैं ही पीता था, सभी एक्टर्स पीते थे, जिसमें मनोज कुमार का नाम भी शामिल है। बाहर आकर कहते थे कि हमने तो बिल्कुल भी नहीं पी। धर्मेंद्र ने आगे बताया था, अब मुझे बहुत अकल आ गई है। एक बार शराब के नशे में माँ के सामने गया तो उन्होंने कहा कि बेटा तूने बाप दादा सनी बॉबी की भी पी ली है, अब तो कम से कम बंद कर दे। अब मैं शराब नहीं पीता हूँ। विस्की या शराब जो भी है उसकी कसम मैं नहीं खाता। मुझे बस पीने को चाहिए, कुछ भी मिल जाए। अगर मैं शराब नहीं पीता तो मेरी सेहत भी बहुत अच्छी रहती। मैं तो अपने युवाओं से भी कहना चाहूंगा कि छोड़ दो ये सब, कुछ नहीं है इसमें। ही-मैन से जब पंजाब के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा, अब पंजाब में वो सब लोग कहाँ हैं? मेरे टाइम पर तो 6 फुट के लोग होते थे। अब तो पता चला है कि पंजाब में महिलाएं भी शराब पीने लगी हैं। मेरा तो सिर ही झुक जाता है। छोड़ने के लिए कहो तो लोग सोचेंगे कि खुद तो शराब पी चुका है और हमें मना कर रहा है, लेकिन मैं तो हर बार कहता हूँ कि इससे कुछ भी हासिल नहीं होने वाला है। धर्मेंद्र के करियर में सबसे हिट फिल्मों में से एक साबित हुई थी शोले। फिल्म में धर्मेंद्र लीड रोल में थे। एक रियलिटी शो में उन्होंने बताया था कि शूटिंग के दौरान वो सेट पर चुपके से कैमरामैन की शराब पी जाते थे। आशा पारेख ने भी एक किस्सा साझा किया था। उन्होंने बताया था कि एक बार धर्मेंद्र ने उनसे किया वादा पूरा करने के लिए सर्दियों में शराब को हाथ तक नहीं लगाया था। ये फिल्म की शूटिंग के दौरान का किस्सा है, क्योंकि मैंने उनसे पहले ही कह दिया था कि अगर शराब पिएंगे तो मैं शूटिंग छोड़कर चली जाऊंगी। तो ये था बॉलीवुड से जुड़ी हमारी रिपोर्ट। आपको कैसी लगी रिपोर्ट कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ ही धर्मेंद्र के बारे में आप क्या सोचते हैं ये भी बताएं। बाकी देश दुनिया की खबरों के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। धन्यवाद।